या पाकिस्तान इध्यास से समाप्त होगा हमेशा के लिए समाप्त होगा मैं आप सबसे भी कहने के लिए आया हूं कि जो दृष्ष से उन्नीस सो सेटालिस में वाता हूँ ही दृष्ष से तो आज बंगलादेश के अंदर हम सब को देखने को मिला बेड करोड हिंदू किस तरीके से बंगलादेश के अंदर आज चिला चिला करके अपने आपको अपने समित्ता को बचाने के लिए गुहार लगा रहे हैं और दुनिया के मूसिलेवें कथित सेकुलरिस्ट भारत के अंदर भी इनके मूसिलेवें एक भी सब दिनका नहीं निकला है क्योंकि उनको भै है कि अगर इन प्री कमजोर लोगों की इस पक्समेन उने आवास निकाली ते इनका वोट बैंग किसक जाएगा वोट बैंग की चिंता है लेकिन मानुए संबेदना इनकी मर चुकी है मानो ताके रक्सा के लिए इनके मूसे एक भी सब्द नहीं निकलने वाला है नहीं निकलेगा क्योंकि इन्होंने आजादी के बाद लगातार उसी प्रकार की रासनीटी को प्रेदीत और प्रोटसाहिट किया उसको लेकर कि आगे बढ़ते रहें ये लगातार बाटो राच करो की उस राचनीटी के तहदे लोग तेज़ के अंदर कारे करते रहें अंग्रेजों से सत्ता इन्होंने उस समय प्राप्त की ये वास्तों में भारत की सत्ता का नित्रत तों नहीं कर रहे थे बलकि अंग्रेजों के ही ब्रिटी सर्के ही मानस पुत्रों के रूप में इन्होंने भारत की सत्ता को इस रूप में संचालन करना शुरू किया जैसे बिटी सर इस देश के अंदर कर रही थी और आज उसी का दुस्मेणाम या देश लगातार चुकाया है अखंड इंदुस्तान चुकाया है लेकिन हमारा संकल्प है मौरसी अरविंद ने जो 1947 के पहले उद्गोशना की थी आजादी की तरास्ट देश की विवाजन की तरास्टी आजादी के मिलने के बाद अक्सर नोंने इस बारे में अपनी चिंता अब्यक्त भी किया और नोंने इस बात को कहा था कि अध्यात्मिक जगत में पाकिस्तान कोई वास्तिविक्ता नहीं है या तो उसका भारत में बिलाय होगा या पाकिस्तान इत्यास से समाप्त होगा हमेशा के लिए समाप्त होगा